मैं अगर वोट देती हूँ आरजेडी को, चला जाता है बीजेपी को।
हम्म
मैं अगर वोट देती हूँ कांग्रेस को, चला जाता है बीजेपी को। मैं अगर वोट देती हूँ सपा को, चला जाता है बीजेपी को। आखिर खेल क्या है? दो राज्यों में खुद जानबूझ के हारी है ताकि जनता का शक उनके ऊपर ना जाए और ईवीएम से लोगों का नजर हटा रहा है, लेकिन जनता बेवकूफ़ नहीं है।
हम्म हम्म
उनके पास मुद्दे हैं हिंदू मुसलमान, इंडिया पाकिस्तान, मंदिर मस्जिद, इसके अलावा उनके पास कोई मुद्दा नहीं है।
हम्म हम्म।
Modi जी को हम 5 किलो राशन देते हैं, खा के दिखाए एक महीना। अखबार Modi जी का, मीडिया Modi जी का, ईवीएम Modi जी का, चुनाव आयोग Modi जी का, हर कुछ Modi जी का, फिर Modi जी जीतेंगे ना।
मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और तेलंगाना में कांग्रेस की करारी हार हुई है। तमाम नेता ईवीएम पे सवाल खड़े कर रहे हैं। तो हमारे साथ एक्टिविस्ट अंजलि जी होंगे जो लगातार मध्य प्रदेश को कवर भी कर रही थी। अंजलि, आप तो मध्य प्रदेश भी गई थी, क्या माहौल था और जो लोग ईवीएम पे सवाल खड़े कर रहे हैं, आपका क्या मानना है, क्या वाकई में ईवीएम में कुछ गड़बड़ी है?
बिल्कुल गड़बड़ी है महाराज, एकदम गड़बड़ी है।
हम्म
क्योंकि जिस जगह पे पानी नहीं है, खाना नहीं है, जिस लोगों को अभी तक घर नहीं है, मकान नहीं है, मतलब आपको मेरे videos देखने को मिल जाएंगे, कहीं कहीं डाला हुआ है, जैसे कि एक दकंटा पे भी होगा, लेकिन एक एक चीज़ जो है वहाँ पे लोगों से एकदम उल्टा हो गया है।
हम्म
वहाँ पे जिसके पानी नहीं है वो क्यों भी Modi सरकार को वोट देगा, आप बताइए?
हम्म
क्योंकि जीने का आधार पानी माना जाता है। हम वहाँ पे देखें कि एक दिन पानी भर के 10 दिन घर चलाया जाता है। ये एमपी की बात बता रहे हैं हम आपको। वहाँ पे ईवीएम है, ये बात सच्चाई है, क्योंकि वहाँ पे पूरा बीजेपी हार रही थी, लेकिन अचानक रातों रात कैसे पलट हो गई?
हम्म हम्म
ऐसा कैसे हो सकता है कि एक विधायक को एक भी वोट ना मिले?
हम्म
Mayawati जी वहाँ पे है, उनके जो विधायक है उनको एक भी वोट नहीं मिला। ये सोच के ही हमको लग रहा है कि क्या गड़बड़ है।
हम्म
एक्चुअली उनके परिवार ने तो उनको वोट दिया होगा
उन्हें जहाँ जहाँ उनका घर है उन हम्म
जहाँ उनका घर है, और किसी ने ना सही, लेकिन जहाँ अगर मैं रह रही हूँ, जहाँ मेरे अपने मम्मी पापा है, मेरे परिवार है, बाकी सब लोग हैं, वो लोग मुझे वोट दे रहे होंगे।
हम्म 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 हम्म
तो देखिए कि मेरा वहीं पे एकदम दिमाग ठनका कि नहीं ईवीएम है।
हम्म हम्म
एक वीडियो भी आ रहा था कि जो ताला था ईवीएम का जो आया था काउंटिंग करने के लिए, उस समय में उस पर सील नहीं लगा हुआ था।
हम्म हम्म
फिर आखिर क्या गड़बड़ है, क्या हो रहा है, कौन इसमें गड़बड़ी कर रहा है? क्योंकि भाई ये तो सच्चाई है, अखबार Modi जी का, मीडिया Modi जी का, ईवीएम Modi जी का, चुनाव आयोग Modi जी का, हर कुछ Modi जी का, फिर Modi जी जीतेंगे ना।
हम्म। फिर तेलंगाना में कांग्रेस कैसे आ गई, ये भी तो सवाल उठता है।
सवाल ये उठ रहा है। वहां पे नहीं चली होगी Modi जी की शायद, या ये हो सकता है कि जैसे बच्चे को हम लोग टॉफी देते हैं ना कि चुप हो जाओ, जैसे 5 राज्यों में चुनाव हुआ, अगर पांचों राज्यों में Modi जी जीत जाते तो Modi जी का जनता क्या हाल करता?
हम्म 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 हम्म
क्योंकि जनता वोट तो गधे है नहीं कि दे रही है।
हम्म हम्म
आप एक बात बताइए, ये एकदम गलत है, सरासर गलत चीजें है कहीं ना कहीं, क्योंकि अगर हम दो जगह नहीं हारते, बीजेपी खुद हारी होंगी जानबूझकर, क्योंकि अगर हम बच्चों को लॉलीपॉप नहीं थमाएंगे तो वो रोना बंद नहीं करेंगे।
हम्म हम्म हम्म। तो Modi जी का मैजिक भी तो था साथ में, हाँ?
कौन सा मैजिक? हम वहां गए थे छतरपुर में, एक मिनट, ऐसा कुछ नहीं था, लोग लाडली बहना योजना से खुश नहीं था।
लाडली बहना योजना दे रहे थे।
क्योंकि वहाँ के लोगों ने, वहाँ की महिलाओं ने खुद बताया था कि ये लाडली बहना योजना चुनाव के 6 महीने पहले मुझे पैसे मिल रहे हैं, उससे पहले मुझे पैसे नहीं मिले थे।
हम्म
वहाँ की महिला कह रही थी कि इस बार Modi हमें नहीं चाहिए। एक एक गांव में मैं जाके खबर की हूँ, वहाँ पे देखा है कि Modi जी मुझे नहीं चाहिए। औरतों का कहना है, जवानों का कहना है कि वहाँ पे हॉस्पिटल नहीं है, इलाज कराने के लिए जगह नहीं है। महाराज आप कह रहे हैं कि वहाँ रास्ते नहीं है चलने के लिए।
हम्म। जातिवाद तो घनघोर है।
जातिवाद वहाँ पे हम लोगों जितना नहीं है।
हम्म
कहिएगा कि बिहार के मुकाबले एमपी में जातिवादी कम है, ये हम वहाँ से देख के आए हैं। और कहीं ना कहीं वहाँ पे जो कहा जाता है कि ये है वो है this that, ऐसा कुछ नहीं है। ना तो वहाँ रास्ते हैं, ना तो हॉस्पिटल। अगर किसी का एक्सीडेंट हो जाए, अगर आधे घंटे तक आप लोग उसको हॉस्पिटल ना पहुँचा पाओ तो वह इंसान मर जाएगा, ऐसी स्थिति है।
लोग बता रहे हैं कि Modi जी का 5 केजी राशन कम आ गया।
काम आ गया।
हम्म
Modi जी को हम 5 किलो राशन देते हैं, खा के दिखाए एक महीना।
हम्म
आपको भी देते हैं 5 किलो राशन, आप एक महीना खा के दिखाइए, संभव है?
हम्म। राशन पे वोट नहीं मिला है।
नहीं है। राशन पे बिल्कुल वोट नहीं मिला है, ईवीएम में गड़बड़ी हुई है, क्योंकि हो ही नहीं सकता कि मैं खड़ा हुआ मेरे परिवार का वोट मुझे ना मिले, ये संभव नहीं है।
हम्म
उस विधायक के बीवी उस बच्चे उसको वोट ना दिए हो, पॉसिबल ही नहीं है।
हम्म। तो ईवीएम भी तो कांग्रेस ने ही तो लाया था।
तो ईवीएम का विरोध भी तो Modi जी किए थे। अब समझ लिए कि चुनाव आयोग मेरा हो गया तो अब ईवीएम मेरा हो गया।
हम्म
अब विरोध करके देखिए ना, Modi जी नहीं हटाने देंगे ईवीएम। अब कीजिए जाके विरोध।
हम्म
अब कांग्रेस विरोध कर देगी ना कि ईवीएम हटा दो, तो Modi कहेगी हम नहीं हटाएंगे।
हम्म।
वही बीजेपी तलवे चाटना शुरू कर देगी आपकी।
तो वहाँ योगी जी बता रहे थे कि आप सबको राम मंदिर घुमाने ले चलेंगे, ये भी तो मैजिक काम किया होगा। राम मंदिर का मुद्दा।
देखिए वो लोग बेवकूफ़ है जो राम मंदिर के नाम पे किसी को वोट दे रहे हैं, क्योंकि हमारे लिए प्रथम प्रायोरिटी जो होती है वोट लेने की या देने की, तो वो चीज़ होती है या तो रोजगार होगी, या तो एजुकेशन होगी, या तो गरीबी होगी।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन ये तीनों मुद्दा बीजेपी के पास नहीं है।
हम्म
उनके पास मुद्दे हैं हिंदू मुसलमान, इंडिया पाकिस्तान, मंदिर मस्जिद।
हम्म
इसके अलावा उनके पास कोई मुद्दा नहीं है, उनके पास कोई भी टारगेट नहीं है चुनाव जीतने की।
हम्म
और जब तक ईवीएम है, यकीन मानिए बीजेपी सरकार है, Modi सरकार है, क्योंकि लास्ट टाइम में जीत जाएगी।
हम्म
रहा दो जगह आप बोले कि दो जगह कैसे जीत गई, तो अब ये बात भूल रहे हैं शायद कि अगर हम 4-5 बच्चे हो तो किसी को बड़ा चॉकलेट किसी को छोटा चॉकलेट दे के हम पुला देते हैं, तो वही हाल Modi जी ने किया है।
हम्म
दो राज्यों में खुद जानबूझ के हारी है ताकि जनता का शक उनके ऊपर ना जाए, और ईवीएम से लोगों का नजर हटा रहे हैं, लेकिन जनता बेवकूफ नहीं है, अब हमारी नजर ईवीएम पे है।
हम्म हम्म। इसका असर 24 में पड़ेगा अंजलि, क्या लगता है?
देखिए ईवीएम का अब असर उल्टा होगा, मुझे लग रहा है कि अब शायद जनता में बहुत जनता वोट, देखिए कहीं ना कहीं अब जनता को समझदार होना होगा।
हम्म
मैं अगर वोट देती हूँ आरजेडी को, चला जाता है बीजेपी को।
हम्म
मैं अगर वोट देती हूँ कांग्रेस को, चला जाता है बीजेपी को।
हम्म
मैं अगर वोट देती हूँ सपा को, चला जाता है बीजेपी को। आखिर खेल क्या है, समझ ही नहीं आ रहा है कि गेम क्या हो रहा है, आखिर ये गेम खेल कौन रहा है हमारे साथ।
हम्म हम्म। क्या करना चाहिए ईवीएम को लेके, जनता हो या फिर कांग्रेस को?
देखिए चाहे वो Modi हो या कोई भी हो, किसी को भी चुनाव के नतीजों के साथ गेम नहीं खेलना चाहिए। कोई भी सरकार क्यों ना हो, लोगों की सच्चाई वोट कम से कम लोगों को दिखाना चाहिए, जो कि सफल नहीं हो रहा है। और कहीं ना कहीं लोगों के वोट के साथ भी अब खिलवाड़ हो रहा है। वो लोगों के सिर्फ वोट नहीं होते हैं, वो लोगों के 5 साल के नतीजे होते हैं, वो लोगों के 5 साल के भावनाएं होते हैं, और 5 साल में अपने नेता के प्रति जो विश्वास होता है वो चीज़ होते हैं। अब उसके साथ भी लोग खेल रहे हैं। बताइए इस चीज़ को कौन दूर कर सकता है भला?
तो ये ईवीएम का खेल हुआ आपका कहना।
ईवीएम का खेल है ये, और ये सरासर शतरंज रचने वाले भाई हमारे देश पे अभी राज कर रहे हैं, वो Modi जी हैं और हमारे गृह मंत्री हैं अमित शाह, जो खुद अनपढ़ होकर देश चलाने का कोशिश कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं अब देश के लोग भी अनपढ़ रहेंगे, क्योंकि अब पढ़े लिखे लोग मंदिरों में उलझ के नहीं रहेंगे, लेकिन जो अनपढ़ लोग हैं वो मंदिरों मस्जिदों में उलझ के रह गए हैं। हाल ही फिलहाल में अब बहुत ज़्यादा विवादित बयान आने लगे हैं कि हिंदुओं को मतलब हिंदुओं जागो, मुसलमानों को मारो, या ये करो वो करो, ये चीज़ें गलत है। हम लोग देश के आज़ाद होने के 75 साल बाद भी आज भी हम लोग हमारे देश के जैसे थे वैसे ही हम लोग, हमें कभी किसी जात के लोगों से परेशानी नहीं हुआ, तो लोगों को क्यों हो रहा है? और एक भारत सरकार को एक शोभा कतई नहीं देता है कि वो जाति के विशेष पे वो चुनाव लड़े।
चलिए, तो ईवीएम का खेल हुआ, Modi मैजिक ने काम नहीं किया है, एक्चुअल में ईवीएम का खेल है, ये अंजलि जी का कहना है।
बिल्कुल।
पूरी बातचीत पे प्रतिक्रिया दीजिएगा रवि मेहता।